Welcome all. इस लेक्चर में हम लोग SIMPLE FUTURE TENSE को कंप्लीट कर लेंगे। इसमें हम SIMPLE FUTURE TENSE का डेफिनेशन, इसका IDENTIFICATION और अंत में स्ट्रक्चर समझेंगे कि SIMPLE FUTURE TENSE का स्ट्रक्चर क्या होता है। तो पहले डेफिनेशन देख लेते हैं, परिभाषा देख लेते हैं। SIMPLE FUTURE TENSE का प्रयोग उन एक्शंस के लिए होता है, उन कार्यों के लिए होता है जो घटित होंगे at some point of time in future, जो फ्यूचर में घटित होंगे किसी समय बिंदु पर। जो कार्य फ्यूचर में किसी समय बिंदु पर घटित होंगे उनके लिए हम प्रयोग करते हैं SIMPLE FUTURE TENSE। अब किसी समय बिंदु पर का मतलब क्या हो जाएगा? जैसे suppose Bipin will play the football match, Bipin football match खेलेगा। हिंदी है विपिन फुटबॉल मैच खेलेगा। तो यहाँ तो आपको इतना समझ में स्पष्ट आ रहा है कि खेलेगा यह फ्यूचर में घटित होगा, लेकिन सम पॉइंट ऑफ टाइम का मतलब क्या है? मतलब किसी समय बिंदु पर। इसका मतलब वो काम शुरू होगा तो किसी पार्टिकुलर टाइम से शुरू होगा, जो मेंशन नहीं होगा, लेकिन ये तो समझ में आएगा कि मैच जब खेलेगा विपिन तो मैच किसी टाइम पे शुरू होगा फिर खेलेगा। ऐसे ही Prateek will dance today, Prateek आज डांस करेगा। आज जब हम बात कर रहे हैं तो एक दिन में 24 आवर्स होता है, तो जब हम बात कर रहे हैं उस वक्त तक प्रतीक ने डांस किया नहीं है और हम कह रहे हैं कि प्रतीक आज डांस करेगा, मतलब आज कोई पार्टिकुलर टाइम होगा, कोई पॉइंट ऑफ टाइम होगा जहां वो जिस वक्त उसे डांस करना है। तो SIMPLE FUTURE TENSE में उन एक्शंस, SIMPLE FUTURE TENSE का प्रयोग उन एक्शंस के लिए किया जाता है जो कि फ्यूचर में घटित तो होगा लेकिन एक पार्टिकुलर टाइम पे शुरू भी होगा, पॉइंट ऑफ टाइम पे शुरू भी होगा। वो अंडरस्टैंड करना पड़ता है हमें कि किस टाइम पे शुरू होगा, क्योंकि फुटबॉल मैच खेलना है तो शुरू होगा तभी खेलेंगे, डांस शुरू होगा तभी डेफिनेटली करना है तो शुरू तो करना ही पड़ेगा। Sheila will be 20 next month, अगले महीना शीला 20 साल की होगी। यहाँ पे भी यह फ्यूचर टेंस है और यहाँ पे जब अगला महीना आएगा तब वो पॉइंट ऑफ टाइम से वो 20 साल की हो जाएगी। तो यही है कि SIMPLE FUTURE TENSE में उन एक्शंस को हम शामिल करते हैं जो फ्यूचर में होते हैं किसी समय बिंदु पर, पॉइंट ऑफ टाइम पर। पॉइंट ऑफ टाइम की हिंदी समय बिंदु है।
अगर IDENTIFICATION की बात कर लें कि कैसे पहचानेंगे हिंदी का कौन सा वाक्य SIMPLE FUTURE TENSE में है, तो इसका सबसे आसान तरीका है कि जो मुख्य क्रिया होगी, मेन क्रिया होगी, मेन वर्ब होगी, उसके अंत में गा गे गी होना चाहिए। अगर अंत में गा गे गी है तो वह SIMPLE FUTURE TENSE है, यह हमें समझना पड़ेगा। देखिए, राम पत्र लिखेगा, यहाँ पे लिखना मेन क्रिया है और इसके अंत में गा है, तो यह SIMPLE FUTURE TENSE है। सीता पत्र लिखेगी, इधर SIMPLE FUTURE TENSE. वे लोग पत्र लिखेंगे, गे है, SIMPLE FUTURE TENSE, तो अंत में गा गे गी होना चाहिए। यहाँ भी देखिए, यहाँ लास्ट में गे है, इधर गी है, यहाँ पे गा है, तो अगर मेन क्रिया के अंत में गा गे गी में से कोई भी है तो वह क्रिया, वह सेंटेंस SIMPLE FUTURE TENSE में उसे होना होता है। अभी तक जितना टेंसेस पढ़ा हमने उसमें सबसे आसान यही टेंस है, SIMPLE FUTURE TENSE. अब बात स्ट्रक्चर की करते हैं, बनावट की करते हैं। बनावट का क्या, बनावट की हिंदी वाले सिंपल फ्यूचर को कैसे बदलेंगे इंग्लिश में, तो इसका बनावट आप जानते हैं सारे सेंटेंसेस का कि सबसे पहले सब्जेक्ट और सबसे अंत में ऑब्जेक्ट कर लेते हैं और हेल्पिंग वर्ब फिर डालते हैं सब्जेक्ट के बाद। तो यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब होगा विल या शैल। Will या शैल लिखने के बाद हमें वर्ब का पहला रूप लिखना है, केवल पहला रूप, ये ध्यान रखिएगा। कहा भी कि यह सबसे सिंपल टेंस है अभी तक जितना टेंस पढ़ा है यह पूरे टेंस में ही। अब will shall का यूज की बात कर लें तो शैल का प्रयोग जो फर्स्ट पर्सन होता है, फर्स्ट पर्सन के साथ होता है। फर्स्ट पर्सन में क्या क्या आता है, आई और वी आता है। और विल का प्रयोग जितने बच गए उनके साथ। इसका मतलब जानते हैं पर्सन तो तीन ही होते हैं, सेकेंड एंड थर्ड। तो सेकेंड एंड थर्ड पर्सन के साथ करते हैं हम प्रयोग विल का, और केवल आई और वी का साथ हम प्रयोग करते हैं शैल का। तो अब स्ट्रक्चर देखते हैं, subject will shall plus V1 plus object. Ram पत्र लिखेगा तो इसका बनावट क्या हो जाएगी, राम। राम के अनुसार यहाँ पे विल आना चाहिए और विल के बाद V1 आना चाहिए, तो वर्ब है लिखना तो राइट, और पत्र है ऑब्जेक्ट तो और letter. Ram will write a letter. Sita पत्र लिखेगी तो यहाँ पे हो जाएगा सीता, और फिर सीता के अनुसार विल और फिर राइट और लेटर तो होना ही है। वे लोग पत्र लिखेंगे तो हो जाएगा दे, दे के साथ विल राइट तो आएगा ही V1, और वे लोग हैं तो ये एक नहीं एक से अधिक पत्र लिखेंगे ऐसा समझ में आ रहा है, इसलिए लेटर्स लिखेंगे। तुम पत्र लिखोगे, तुम का will, you, you के साथ will, right तो होना ही है, और लेटर कर ही देंगे, तुम पत्र लिखोगे और लेटर। मैं पत्र लिखूंगी तो आई फर्स्ट पर्सन हो गया तो शैल राइट और लेटर, ये हो गया। मैं पत्र लिखूंगा तो फिर I shall write a letter, जो ऊपर है वही लाइन नीचे हो जाएगी। तो इस तरह से हम आसानी से SIMPLE FUTURE TENSE के हिंदी वाले वाक्य को इंग्लिश में बदल सकते हैं। इधर अगर नॉट डालना होता है, नॉट का नेगेटिव सेंटेंस हो तो हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट का प्रयोग करना होगा, हेल्पिंग वर्ब के बाद, हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट का प्रयोग। जैसे राम पत्र नहीं लिखेगा तो क्या होगा, Ram will not write a letter. अगर इंट्रोगेटिव सेंटेंस हो, क्या राम पत्र लिखेगा, तो फिर हेल्पिंग वर्ब को बाहर निकालेंगे, क्या हो जाएगा, will Ram write a letter. अगर WH question पे करना हो, जैसे सीता से के साथ कर देते हैं, सीता क्या लिखेगी, WH question हो जाएगा, सीता क्या लिखेगी, तो क्या का इंग्लिश पहले व्हाट, और फिर हेल्पिंग वर्ब will, फिर सब्जेक्ट सीता, और फिर verb write, question mark, Sita क्या लिखेगी। तो इस तरह से आपने देख लिया कि SIMPLE FUTURE TENSE का डेफिनेशन क्या होता है, फिर आपने देखा कि SIMPLE FUTURE TENSE को पहचानते कैसे हैं, अगर हिंदी में है तो कैसे पहचान कर लेंगे, और लास्ट में देखा कि हिंदी वाले को इंग्लिश में कैसे बदलते हैं या इंग्लिश वाले को पहचान कैसे करते हैं। अगर कोई सेंटेंस इंग्लिश में subject plus will shall plus V1 plus object के फॉर्म में है तो वह SIMPLE FUTURE TENSE है। तो इस टेंस में इतना ही है। Thank you very much.